Corona वायरस के संक्रमण का आतंक ग्रामीण इलाकों में दिन बर दिन बढ़ता जा रहा है। corona की ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर आघात ने कृषि की खुराक और अन्य व्यापारियों को संकट में डाल दिया है। corona का प्रभाव बाजार के साथ साथ छोटे व्यवसायों में भी फैला जा रहा है, जिससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था लड़खड़ा गई। corona वायरस के संक्रमण के डर से उपभोक्ताओं की संख्या में भी बड़ी गिरावट आई है। इसके कारण कई व्यापारियों के लिए भुखमरी का समय आ गया है। corona वायरस दुनिया भर में फैल गया। इसका देश की ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर सीधा प्रभाव पड़ रहा है। किसान परेशान है क्योंकि बाजार में सामान नहीं उठाया जा रहा, क्योंकि सार्वजनिक बाजार बंद है। corona वायरस संक्रामक रोग की सबसे बड़ी हिट कृषि की खुराक है। पोल्ट्री फार्मों के बंद होने से मक्का उत्पादकों को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। स्कूलों और कॉलेजों सहित निजी ट्यूशन कक्षाओं को बंद करने के कारण किताबें, स्टेशनरी और जनरल स्टोर बंद हो गए। सार्वजनिक कार्यक्रमों, समारोह, शादियों पर प्रतिबंध ने व्यवसाय को कड़ी चोट दी है। होटल में रेस्टोरेंट बंद होने के कारण कारोबारी समुदाय भुखमरी का सामना करना पड़ रहा है। corona बीमारी ने हर गांव में एक भयावह माहौल बना दिया और corona के प्रभाव दैनिक जीवन में महसूस किए जा रहे हैं। गरीबों से व्यापारियों की लूट इलाके के कुछ अवैध दुकान मालिकों द्वारा गरीबों को लूटा जा रहा है। किसी एक वस्तु की कीमत दोगुनी करने और उसे उपभोक्ताओं को आपूर्ति करने से नागरिक आर्थिक स्तर पर गिर रहे हैं। इस अवधि के दौरान भी नागरिकों का शोषण करना सही नहीं। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।